तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों, इस वीडियो में बड़ा अपडेट है, राजस्थान के लाखों युवाओं के लिए बड़ी अपडेट। सत्रह नई भर्तियों का जो आने वाली हैं उनका जो परीक्षा कैलेंडर है वो जारी कर दिया गया है। सबसे अहम बात, ये जो भर्तियां हैं दोस्तों, इनका जो कैलेंडर जारी किया गया है ये वर्ष 2023 और 24 तक के लिए जारी किया गया है। यानी कि कर्मचारी चयन बोर्ड के द्वारा जो भर्तियां की जाएंगी वर्ष 2023 एंड 24 में, उनका कैलेंडर बता दिया गया है। आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं दोस्तों, जो C E T twelfth base and C E T graduation level, उन सभी भर्तियों को शामिल किया गया इनमें। और इसके अलावा एएनएम और जीएनएम नर्सिंग भर्ती जो संविदा आधारित होंगी उनको भी शामिल किया गया। पूरी कहानी क्या है, पूरी की पूरी जो खबर है आपको बता देते हैं। बेसिकली नर्सिंग के बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं कि क्या इन भर्तियों में जो चल रही हैं इनमें परीक्षा हो रही है, क्या कुछ है, सब कुछ बताता हूँ आप लोगों को। देखिए, सबसे पहले तो ये कैलेंडर देखिए, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से 2023-24 में जो भर्तियाँ होंगी उनका जो कैलेंडर है परीक्षा का। सूचना सहायक, ठीक है, सूचना सहायक की जो परीक्षा है 9 सितंबर 2023 को होगी। ये दोस्तों आप लोगों की इसमें कनिष्ठ लेखाकार और तहसील राजस्व लेखाकार, ये आप लोगों की 17 सितंबर को होगी, ये सीटी में शामिल है। संविदा महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता एएनएम सीधी भर्ती परीक्षा, तो दोस्तों ये होगी आप लोगों की एनएचएम की, पद भी बता देता हूँ 2088, ठीक है, ये है, और इसमें करीब 6000 के आसपास पद होंगे, ठीक है, तहसील राजस्व लेखाकार और कनिष्ठ लेखाकार में। सूचना सहायक का बता ही चुके हैं। एएनएम ये एनएचएम की है संविदा भर्ती, इस इस भर्ती में कोई परीक्षा नहीं हो रही। जो फिलहाल उन्नीस तारीख से जिनके फॉर्म भरे जा रहे हैं उनमें कोई परीक्षा नहीं हो रही एएनएम की, ठीक है, बेफिक्र रहिएगा। अगली बात करते हैं दोस्तों, संविदा नर्स जीएनएम सीधी भर्ती परीक्षा, ये भी चौबीस सितंबर 2023 को इवनिंग पारी में की जाएगी, या तो दो से चार होगा, तीन से पाँच होगा टाइमिंग। ये 24 सितंबर 2023 को मॉर्निंग में एएनएम की होगी और जी जो इवनिंग है उसमें जीएनएम की होगी। संगणक के पाँच सौ तिरासी पद हैं साथियों, ठीक है, इसकी भर्ती परीक्षा होगी 14 अक्टूबर 2023 को। पर्यवेक्षक ये सीटी में शामिल है, इसकी जो है 14 अक्टूबर को परीक्षा होगी इवनिंग में। देखिए एक एक दिन में दो दो परीक्षाएं होने वाली है। संगणक की मॉर्निंग में हो जाएगी 14 अक्टूबर 2023 को और 14 अक्टूबर 2023 को ही महिला पर्यवेक्षक की होगी। साढ़े तीन सौ चार सौ के आसपास में पद हैं। कृषि पर्यवेक्षक की बात करें 430 पदों पर भर्ती विज्ञप्ति आ जाएगी। कृषि पर्यवेक्षक 21 अक्टूबर 2023 को पेपर है। सुपरवाइजर महिला अधिकारिता विभाग, इसकी जो परीक्षा ये भी इक्कीस अक्टूबर को होगी, ठीक है। अब हम बात करें उप कारागार उपकारापाल सीधी भर्ती परीक्षा 2023 दिसंबर 2023 में होगी। छात्रावास अधीक्षक, इसमें तकरीबन दोस्तों 700 से 800 पद हो सकते हैं, ठीक है, छात्रावास अधीक्षक में ये सीटी में शामिल है। इसके दिसंबर 2023 में किस डेट को होगी ये तय नहीं किया गया है, ठीक है साथियों। पर्यवेक्षक महिला ये दिसंबर 2023 में होने वाली है। कनिष्ठ अभियंता जो काफ़ी सारे डिपार्टमेंट्स के लिए पीएचडी, पीएचईडी, पीडब्ल्यूडी इनके लिए होने वाली है, ये जनवरी 2024 में। प्लाटून कमांडर जो है ये सीटी के तहत है साथियों, ये भी काफ़ी कम पद हैं वैसे तो, इसमें दो, डेढ़ सौ, दो सौ के आसपास मान के चलिए। तो ये जनवरी 2024 में छात्रावासिक अधीक्षक ग्रेड थर्ड, ये भी दोस्तों आती है आप लोगों की Cet में, ये फरवरी 2024 में होगी। कनिष्ठ सहायक यानी LDC, ठीक है, ये आप लोग देखें फरवरी 2024। पटवारी ये आप लोग देखें 2024 में, और जिलेदार सिंचाई ये 2024 में। यानी कि ये यहाँ से आप लोग देखिएगा साथियों, ये जो हैं आप लोगों की जो भर्तियाँ हैं, ये इसमें से आप लोग कृषि पर्यवेक्षक को हटा लीजिए, बाकी सारी हैं जो आप लोगों की Cet की हैं। किसकी हैं? Cet की, ठीक है। ग्रेजुएशन भी शामिल है, ट्वेल्थ भी शामिल है। और ये जो संविदा नर्स वाली जो हैं ANM और GNM, ये NHM की भर्तियां हैं, ठीक है। NHM जो जी, अगर ANM की मैं बात करूं तो 2088 पद होंगे, कोई 150 ऊपर नीचे हो सकते हैं। और GNM की मैं बात करूं, संविदा GNM की मैं बात करूं तो इसमें जो पदों की जो संख्या है साथियों वो रहेगी 1588 या 1600 के आसपास, ठीक है। NHM की भर्तियां हैं ये, और इनमें परीक्षा होगी। और जो फिलहाल 19 मई से जो ANM के फॉर्म हो रहे हैं उनमें परीक्षा नहीं होगी। 5 मई से जो <clears throat> GNM और फार्मासिस्ट के आ रहे हैं उनकी भी परीक्षा नहीं होगी। और यहाँ तक दोस्तों जो NHM की जो भर्तियाँ हैं, NHM की जो भर्तियाँ हैं उनकी संख्या लगभग बावन सौ के आसपास है। <clears throat> कर्मचारी चयन बोर्ड ने क्या किया है, दो ही भर्तियों को पकड़ा यहाँ पर कि वो ANM की परीक्षा करा सकते हैं और GNM की करा सकते हैं, जबकि इसमें आयुष कंपाउंडर की, आयुर्वेद चिकित्सा अधिकारी की, फार्मासिस्ट की, लैब टेक्नीशियन की, रेडियोग्राफर की, तमाम मतलब सत्तर अस्सी प्रकार के पद हैं इसमें NHM में इक्यावन सौ उन्यासी पदों की जो मैं बात कर रहा हूँ उसमें। तो ANM के इसमें दो हज़ार अट्ठासी होंगे, ठीक है, GNM के होंगे पंद्रह सौ अट्ठासी, ठीक है, यानी कि 1600 और 2000 पार पद हैं ये NHM में रहने वाले हैं। परीक्षा होगी कॉन्ट्रैक्चुअल रूल्स के तहत ये होने वाली है। इसके अलावा जो ये दो भर्तियां हैं इसमें CHA को 15% बोनस भी दिया जाएगा, ठीक है, कोई किंतु परंतु नहीं है, क्योंकि 2023 मार्च से लेके और 2024 मार्च तक दो भर्तियां होंगी, उनमें कोविड हेल्थ असिस्टेंट और जो UTB में जिन्होंने कोरोना में काम किया उन सबको 15 बोनस अंकों का लाभ भी यहाँ पर दिया जाएगा। ये भी क्लियर कट बात है, क्योंकि इनकी परीक्षाएं हैं देखिए 2023 में संपन्न हो रही हैं। तो इन दोनों भर्तियों में जो CHA अभ्यर्थी थे या UTB पे जिन्होंने कोविड में काम किया दो चार छः महीने, उन सबको 15 बोनस अंक दिए जाएंगे। जब नोटिफिकेशन आएगी इनकी तो आप लोगों को पता चल जाएगा। सितंबर में परीक्षा, जिनकी जिन भर्तियों की सितंबर अक्टूबर में परीक्षा है उनके नोटिफिकेशन आप लोगों को एक से डेढ़ महीने के अंदर जो है देखने को मिलेंगे, यानी कि इतनी जो भर्तियां हैं इनके जल्दी देखने को मिलेंगे। और बाकी ये जो आप लोगों की Cet वाली परीक्षा है ना, इनके भी नोटिफिकेशन देखने को मिलेंगे। यानी कहने का मतलब ओवरऑल ये है साथियों, ये मई के जो दस पाँच दिन बचे हैं, पंद्रह दिन बचे हैं ये, और आप लोगों का जून और जुलाई और अगस्त, ये तीन महीने दबा करके भर्तियाँ आएंगी, ठीक है। सत्रह भर्तियाँ तो ये आप लोगों के सामने हैं, ठीक है भाई। इसके अलावा एजुकेशन डिपार्टमेंट की हम बात करें, RPSC की भर्तियां अलग होंगी, सफाई कर्मचारी की अलग से होगी, और जो भर्तियां हैं चिकित्सा की पाँच छः चल रही हैं, तीन चार और आएंगी, तो बहुत सारी भर्तियां होंगी आप लोगों के पास। हर एक डिपार्टमेंट में भर्तियां होंगी। सत्रह भर्तियां ये हैं RPSC के अलग से हैं, और जो डिपार्टमेंट्स हैं नगर पालिकाएँ के, सफाई कर्मचारी के, बहुत सारी भर्तियाँ हैं। ओवरऑल मतलब ये है आरएएस की आएगी आप लोगों की, सब इंस्पेक्टर की आने वाली है, फर्स्ट ग्रेड आएगा, सेकंड ग्रेड आएगा, ठीक है। तो ये बहुत सारी भर्ती परीक्षा होने वाली हैं। एक लाख जो पद हैं नए इस बजट के, वो भी घोषित हो जाएंगे कुछ दिनों के अंदर, वो भी आप लोगों को बता दिया जाएगा। तो ये जानकारी है साथियों, चिकित्सा के बच्चों से कहना चाहूँगा कि ये दोस्तों आप लोगों की एनएचएम की भर्ती है, ठीक है। उस एनएचएम की भर्ती के तहत परीक्षा ली जा रही है, इसमें नहीं ली जा रही है। काफ़ी सारे व्हाट्सअप पे मैसेज आ गए, Instagram पे भरा पड़ा है कि ये क्या हो गया साहब, ये क्या हो गया। तो थोड़ा यहाँ पर अपना दिमाग लगा लिया करो, ठीक है। मतलब जो आप लोग फॉर्म भर रहे हो वो आप लोगों को संविदा का थोड़ी ना है, ठीक है। आप लोग भर रहे हो परमानेंट भर्ती का फॉर्म, लेकिन आप लोगों को टेंशन भी वजह ले लेनी है। तो थोड़ा इस तरीके से अपने जो ज्ञान है, नॉलेज है, उसको थोड़ा अप कीजिए कि यहाँ पे शब्द क्या लिखा है, संविदा लिखा है ना, तो ये परमानेंट भर्तियाँ इसमें कहाँ उनका जिक्र किया गया, लेकिन आप लोगों को तो टेंशन लेनी है ही लेनी है, ठीक है। तो ये साथियों ये जानकारी है आप लोगों के लिए। फ़िलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। ये जो कैलेंडर है परीक्षा का और इनमें कितने भर्ती पद रह सकते हैं, ये आप हमारी वेबसाइट पर भी देख सकते हैं। थोड़ी देर में इस पर पोस्ट आ जाएगी। धन्यवाद दोस्तों। टेलीग्राम को फॉलो कर लीजिए, Instagram पर फॉलो कर लीजिए। आपका कोई भी मैसेज हो तो Instagram पर मैसेज कर सकते हैं भाई। और Instagram पर मैसेज करते वक्त ध्यान रखें, good evening, good morning, good noon ये ना भेजें, आपकी काम की बात भेजें और उसका रिप्लाई लेने के बाद आप लोगों को सही लगेगा। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।